फिर्स्ट च्ट्स वेर धमाकर सेल ओफर अप टू 40-60% डिस्काउंट के साथ स्पेशलिस्ट इन किट्स वेर सैंसी बाबा सूथ, चूडीदार, बेस्टन आउट्टेट होज़ी आइटम्स और भी बहुत कुछ फिर्स्ट च्ट्स नौ साल से है आपकी च्ट्स वेराइटी की घरमार, अच्छी कॉलिटी, कम दाम, आज ही आएं फिर्स्ट च्ट्स वेर महें स्रामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाट टाइम्स मुंबई में बारिश ने इसकदर कहर पर पाया है कि विक्रोली और चेमबूर में अलग अलग दो हाथ़सों میں खुछ 24 लोगों की जान जाने की ख़वर सामने आई है तस्वीरे आप चेंबूर और विक्रोली की देख रहे हैं तस्वीरों में देख सकते हैं जहां भुस्खलन के बाद दिवार गिरी और दिवार गिरने से इस हाथसे में 24 लोगों की जान चली गई है राहत बचाव का जारी है चेंबूर में पहाड का एक हिस्सा खिसकने से हाथसा हुआ है और मलवे में अभी कई लोगों के दवे होने की भी खबर सामने आ रही है मुंबई में मौसम का कहर एक बार फिर तूटा विक्रोली और चेंबूर इलाके में भुस्खलन के बाद दिवार गिरने से 24 लोगों की जान जाने की खबर है वहीं घायलों को राहत बचावकार है उसमें भी बाधा उत्पन हो रही है क्योंकि जो गलियां है वो काफी संकृत है वैरहाल राहत बचावकार जारी है मलवा हटा कर लोगों की तलाश की जा रही है जुरू हुई साड़े बारा के वादे कुछ खबर आई कि घटना बड़ी घटना घट चुकी है जब फायर विकेड अबुलेंज जाने लगा किसको कुछ पता नहीं दा अच्छली देखा जो पूरा एर्या पानी में भर चुका था तो किसको कुछ पता नहीं दा जैसे जै अधरी अंदर आने सकती है क्योंकि सुविधा पूरी मिल सकती नहीं क्योंकि सिच्वेशन इतना खराबे ना कोई अंदर पहुच बारा बराबरा के आसपास हमें जानकारी मिली थी हमारी टीम यहां पर रिप्लाइट थी विकाज अब बाटर लेवल इंक्रीज हो रखा था और जैसे हमें सुचना मिली हमारी टीम तुरंट मौके पहुची है और तुरंट ऑपरेशन में जुड़ गई है इसके अलावा और विक्रोली में भी एक टीम वहां पर पहुच गई है और वहां पर भी काम चल रहा है इंडियारफ टीम वहां पर जश्ट अभी पहुची है उसके पहले ही वहां पर तीन डिकलेर डेट बॉड़ी निकाल जा चुकी है और अभी भी काम कुछ बिल और पांसे छे लोग बता रहे हैं दवे होने की संभावना है काम अभी जा रही है चेम्बूर की अगर बात करें तो कितने घंटे और यह उपरेशन चल सकते हैं हम देखेंगे कि जितना कोई किसी ने भी क्लेम किया है लास तक जब तक कोई क्लेम करता रहेगा और जो यहां का लोकल प्रशासन है बताता है कि यहां पर बाड़ी और मिलने की संभावना है तब तक हम काम करेंगे